जापान में रक्षा मंद्री रह चुके शिगेरू इशिबाब देश के नए प्रधान मंत्री होंगे शुक्रवार को उन्होंने लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी यानि लडीपी के चुनाओं में उन्होंने जीत दर्च की वे एक अक्टूबर को संसत्सत्र की शुरुवात के साथ पद समालेंगे बता दें जापान में सत्ताधारी पार्टी का अध्यक्ष ही प्रधान मंत्री चुना जाता है LDP पार्टी के पास संसत्र के दोनु सदनों में वहुमत है ऐसे में पार्टी अध्यक्ष चुने गए इशिबा अब जुलाई 2025 तक पीम पद पर रहेंगे इसके बाद देश में आम चुनाव होंगे 67 साल के इशिबा ने अपने प्रतिदूंदी सनाय तकाईची को 21 वोटों के अंतर से हराया इशिबा को पार्टी सदस्यों के 215 वोट हासिल हुए इशिबा इससे पहले भी चार बार पार्टी लीडर्शिप के लिए चुनाव लड़ चुके हैं 2012 में वे शिंजो आबे के खिलाब भी खड़े हुए थे लेकिन उन्हें हर बार हार का सामना करना पड़ा चुनाव जीतने के बाद इशिबा ने कहा अब पार्टी नए सीरे से खड़े होकर लोगों का भरुसा जीतेगी मैं अपने कारकाल में देश की जनता किसे सच बोलूँगा मैं देश की सुरक्षित और खुशाल बनाने के लिए काम करता रहूँगा